उत्तर प्रदेश में निवेश को लेकर निवेशकों के महाकुंभ की शुरुआत हो चुकी है। कल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी lucknow में प्रदेश भर की साठ हजार करोड़ की योजनाओं का शिलान्यास करेंगे। ऐसे में देश विदेश के बड़े उद्योगपतियों के भी आज से lucknow पहुंचने का सिलसिला शुरू है। प्रदेश में बड़े निवेश को लेकर प्रधानमंत्री की महत्वपूर्ण योजना स्मार्ट सिटी, अमृत योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना और निवेश को लेकर नगर विकास मंत्री सुरेश खन्ना से बात की LIVE TODAY के संवाददाता राजवीर सिंह ने।
इसमें इन्वेस्टमेंट को लेकर महाकुंभ का आयोजन आज हो गया है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए सुरेश खन्ना जी हैं। चूंकि सर आपका जो मंत्रालय है उससे जुड़ी तीन महत्वपूर्ण योजनाएं हैं, अमृत योजना है, स्मार्ट सिटी योजना है और साथ ही साथ प्रधानमंत्री आवास शहरी आवास योजना है। तो आपको लगता है कि चूंकि कितना बड़ा इन्वेस्टमेंट होगा, क्या कुछ तैयारियां हैं, दो दिवसीय कार्यशाला चल रही है?
देखिए, मैं सबसे पहले माननीय प्रधानमंत्री जी को और नगर विकास मंत्री श्री हरदीप पुरी जी को बधाई देना चाहता हूं कि उन्होंने इन तीन महत्वपूर्ण योजनाओं के तीन वर्ष पूरे होने पर lucknow को एक कार्यक्रम का आयोजन करने का अवसर दिया। ये उत्तर प्रदेश का भी सौभाग्य है कि आज संपूर्ण देश के जो सौ स्मार्ट सिटी घोषित किए गए हैं, वहाँ के मेयर साहिबान, वहाँ के अधिकारीगण और इनसे जुड़े हुए जो तीन योजनाएं हैं, इनसे जुड़ी हुई जो महत्वपूर्ण उपलब्धियां हैं, उनके तीन वर्ष पूरे होने पर एक बड़ा कार्यक्रम यहाँ पर आयोजित किया गया। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत हमने अब तक लगभग चार लाख से ज़्यादा लोगों को आवास स्वीकृत किए किए गए हैं और ये एक ऐसी योजना है कि जिसमें ढाई लाख रुपए की सब्सिडी सीधे व्यक्ति को मिल रही है, पचास हज़ार, डेढ़ लाख और पचास हज़ार तीन किश्तों में। ये 2015 से योजना शुरू हुई थी और लगातार इस योजना का लाभ लाभार्थी लोग उठा रहे हैं। साथ ही साथ अमृत योजना में भी ग्यारह हज़ार चार सौ इक्कीस करोड़ रुपए का प्राविधान है, जिसमें अभी तक लगभग साढ़े छः हज़ार करोड़ से ज़्यादा की स्वीकृतियां जारी हो चुकी हैं और हम चाहे वो पेयजल हो, चाहे सीवरेज हो और चाहे हरित हो, अर्थात पार्किंग की सुविधा हो, पार्क वगैरह की, वो हम लोगों को बराबर इस इसके माध्यम से दे रहे हैं। इसके अतिरिक्त स्मार्ट सिटी योजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के दस शहर चुने गए हैं, इनमें भी लगातार काम जारी है और पूरे जो शहरी सुविधाएं हैं, शहरी क्षेत्रों को कायाकल्प करने, आधुनिक सुविधा सुविधाएं उपलब्ध कराने के लिए ये स्मार्ट सिटी का चयन हुआ है। मैं बधाई देना चाहता हूं अपने केंद्रीय नेतृत्व को कि जिन्होंने 10 शहर उत्तर प्रदेश के स्मार्ट में चुनकर यहाँ पर चाहे ट्रैफिक व्यवस्था हो, चाहे पार्किंग व्यवस्था हो, हर प्रकार की आधुनिक सुविधाओं से लैस करने का जो कार्यक्रम बनाया है, इसके लिए मैं बधाई देना चाहता हूं अपने केंद्रीय नेतृत्व को कि उन्होंने ये योजनाएं यहाँ पर लॉन्च करके उत्तर प्रदेश का, उत्तर प्रदेश के नागरिकों का मान सम्मान बढ़ाया और उनको बेहतर सुविधाएं देने का उसके उसके माध्यम से प्रदेश की नगरीय क्षेत्र को कायाकल्प करने का जो योजना बनाई, उसके लिए जितनी प्रशंसा की जाए कम है।
सर, साठ हजार साठ हजार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट धरातल पर उतर रहा है और शायद ऐसा पहली बार हुआ है कि पाँच महीने के अंदर जो एमओयू साइन हुए थे वो जमीन पर उतरे हैं और ये एक तरह से ऐतिहासिक रहा है। अब तक किसी भी स्टेट में इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट नहीं आया है। इसको लेकर सर?
जी, बहुत माननीय योगी जी की सरकार को इस बात के लिए बधाई देना चाहिए कि बड़ी शिद्दत के साथ उन्होंने इन्वेस्टमेंट सबमिट किया और फरवरी में जिन लोगों ने एमओयू साइन किया था वो अब धरातल पर उतरने जा रहा है। परसों माननीय प्रधानमंत्री जी के माध्यम से ये सब कुछ यहाँ पर देखने को मिलेगा और इसके लिए भी हमारे प्रदेश नेतृत्व और केंद्रीय नेतृत्व को बधाई देना चाहिए।
तो सुरेश खन्ना जी का साफ तौर पे कहना है कि जिस तरह से जो इन्वेस्टमेंट है उत्तर प्रदेश में, जिस तरह से एमओयू साइन हुए थे और ये माना जा रहा था, उस समय कहा जा रहा था कि 10 से 15 परसेंट की शक्ल में ही एमओयू जो है वो धरातल पर उतर आते हैं, लेकिन अब ये साफ हो गया है जिस तरह से साठ हज़ार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट हो रहा है, साठ हज़ार करोड़ रुपए की जो योजनाएं हैं वो उत्तर प्रदेश में उनका शिलान्यास होगा, उसके बाद से ये साफ हो जाएगा कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में किस तरह से पूरे देश का विकास कर रही है। कैमरामैन अरविंद शाही के साथ राजवीर सिंह, LIVE TODAY, lucknow.